हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और मेरे जो वीडियो लेक्चर्स हैं उनसे भी आपको बहुत हेल्प मिल रही होगी फॉर your examination. तो चलिए फिर हम आज का वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting master class. And आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक new subject, that is FM, financial management. अगर मैं क्लास ट्वेल्थ की बात करूं तो क्लास ट्वेल्थ में जो बीएसटी का पेपर होता है बिजनेस स्टडीज का, वहां पर एफएम का एक यूनिट है, एक चैप्टर है, ठीक है। और अगर आगे चल के आप ग्रेजुएशन करते हैं, आप बीकॉम करते हैं या बीबीए करते हैं या अगर सीए सीएमए करते हैं या अगर मास्टर्स करते हैं, एमबीए एमकॉम करते हैं, तो वहां पर आप सेकेंड ईयर और कुछ यूनिवर्सिटी की बात करें तो वहां पे थर्ड ईयर में आप एफएम का पूरा एक पेपर पढ़ते हैं, पूरा एक सब्जेक्ट है, बहुत डिटेल्ड सब्जेक्ट है एफएम का। और अगर मैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बात करूं, कॉमर्स स्ट्रीम के जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं उनकी अगर बात करूं तो वहां पर भी एफएम से एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो this is a very important question plus very interesting, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ईजी और बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है ये, बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है ये एफएम। तो आज से हम यही सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं और कोशिश करूंगी कि एक से डेढ़ महीने में ये जो पूरा एफएम का पेपर है इसको मैं जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनको मैं कवर करा दूं, ठीक है। इससे पहले हम लोग पढ़ रहे थे इकोनॉमिक्स, हमने माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स डिटेल में पढ़ा और ऑलमोस्ट जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक, मैंने कोशिश की है कि सारे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करूं। अप्रॉक्सीमेटली 70 वीडियो लेक्चर्स में मैंने इकोनॉमिक्स कवर किया है, ठीक है। उसमें 100 मैंने एमसीक्यू भी डिस्कस किए हैं इकोनॉमिक्स पर। तो मेरा बस यही कहना है कि उन वीडियो लेक्चर्स का फायदा उठाइएगा, खुद भी पढ़िएगा और फ्रेंड्स के साथ भी उसे जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। चलिए हम देखते हैं कि आज के लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे। तो आज मैं सबसे पहले आपको बताऊंगी कि Financial Management क्या होता है। उसके बाद हम देखेंगे कुछ फाइनेंशियल डिसीजन। चार इंपॉर्टेंट डिसीजंस होते हैं, investment decision, financing decision, dividend and liquidity decision. ये चार इंपॉर्टेंट डिसीजंस होते हैं और इन्हीं चार डिसीजन पे पूरा एफएम का जो पेपर है, पूरा सब्जेक्ट है, इन्हीं चार डिसीजन पे बेस्ड है, ठीक है। कैसे वो सब अभी मैं डिटेल में आपको बताऊंगी, ठीक। फिर उसके आगे हम पढ़ेंगे फाइनेंशियल मैनेजर का रोल, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हम आज के लेक्चर में पढ़ेंगे, ओके। और चैनल पे आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको कॉमर्स स्ट्रीम के जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, उनकी वीडियो लेक्चर सीरीज मिलती है। और ये जो स्क्रीन पे आपको लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट दिख रहे हैं, ये सब्जेक्ट मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, ये सब्जेक्ट मैं ऑलरेडी कवर कर चुकी हूँ अपने चैनल पे अभी तक, यानी जनवरी 2002 तक।
अगर ये वीडियो आप एक दो महीने बाद देख रहे हैं, ठीक है, फरवरी मार्च में देख रहे हैं या अगले साल 2023 में देख रहे हैं, तो इनमें कई और नए सब्जेक्ट ऐड हो चुके होंगे। ये अभी तक का है, अभी तक यानी जनवरी 2022 तक मैं ये सारे सब्जेक्ट अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। 300 से भी ज्यादा वीडियो लेक्चर्स मेरे चैनल पे हैं। तो मेरा बस यही कहना है कि इनका फायदा उठाइए, इनकी हेल्प से पढ़िए, खुद भी पढ़िए और फ्रेंड्स के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, राइट। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए अब हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। Financial Management, Financial Management, तो जरा इन ये जो दो टर्म्स हैं फाइनेंशियल एंड मैनेजमेंट, इनको जरा तोड़ देते हैं। ये क्या बना, फाइनेंशियल प्लस मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट तो आपने क्लास 11th में जब आपने बीएसटी का पेपर पढ़ा था तो वहां पे भी मैनेजमेंट पढ़ा होगा। Management is all about planning, organising, directing, controlling, ठीक है। तो जब हम मैनेजमेंट करते हैं, जब हम प्लानिंग करते हैं, ऑर्गेनाइजिंग करते हैं, डायरेक्टिंग करते हैं, कंट्रोलिंग करते हैं, all the financial aspect of the firm, यानी फर्म के जितने भी फाइनेंशियल एस्पेक्ट हैं, फर्म के जितने भी फाइनेंशियल अफेयर्स हैं, उनको जब हम प्लान करें, ऑर्गेनाइज करें, डायरेक्ट करें, कंट्रोल करें, ठीक है, तो वही होता है Financial Management. ठीक, देखिए दो वर्ड से मिलके बना है फाइनेंशियल एंड मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट तो आप जानते हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। तो when we manage the all the financial aspect of the organisation, जब हम ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स हैं, फाइनेंशियल अफेयर्स हैं, फाइनेंशियल एक्टिविटीज हैं, उन सबको मैनेज करें, उन सबको प्लानिंग करें, उनके रिगार्डिंग उनके रिगार्डिंग ऑर्गेनाइजिंग करें, डायरेक्टिंग करें, कंट्रोलिंग करें, then this is called financial management. ठीक है, इसमें ये सब आता है, procurement of fund, utilisation of fund, fund कहाँ से प्रोक्योर करेंगे, फंड का अरेंजमेंट कहाँ से करेंगे, फाइनेंस कहाँ से करेंगे, यूटिलाइज कैसे करेंगे फंड को, तो ये सारे ही एस्पेक्ट के बारे में हम मैनेजमेंट करते हैं Financial Management में। तो बेसिकली जितने भी जर्नल प्रिंसिपल हैं मैनेजमेंट के, मैनेजमेंट के आपने जर्नल प्रिंसिपल्स पढ़े थे, उन सबको अप्लाई किया जाता है to the financial resources of enterprises. Enterprise के फाइनेंशियल रिसोर्सेज पे जितने भी आपने प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट के पढ़े हैं वो सब हम इस पे अप्लाई करते हैं। तो this is financial management, ये होता है Financial Management. ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ चार इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल डिसीजंस, चाहे इसको फाइनेंशियल डिसीजंस कहा जाता है या फाइनेंस फंक्शन करके भी पूछा जा सकता है, दोनों बात एक ही है। तो ये जो चार इंपॉर्टेंट डिसीजन है ना, इसी पे पूरा एफएम का पेपर बेस्ड होता है। चाहे आप ग्रेजुएशन की बात करिए, चाहे मास्टर्स की बात करिए, आपके इन्हीं चार डिसीजंस को आप डिटेल में पढ़ते हैं एफएम में, Financial Management के पेपर में। Financial management paper is all about these four important decision. ये जो Financial Management का पूरा सब्जेक्ट है वो इन्हीं चार डिसीजंस के बारे में है। इन्हीं चार डिसीजन को आप डिटेल में पढ़ते हैं Financial Management में। ठीक है, चलिए सबसे पहला डिसीजन क्या है, यहाँ पे अभी मैं शॉर्ट में बता रही हूँ, फिर अभी हम एक एक जो डिसीजन है उसको डिटेल में अभी आगे पढ़ेंगे, अभी तो शॉर्ट में बताती हूँ। सबसे पहला डिसीजन क्या है, इन्वेस्टमेंट या कह लीजिए long term asset mix decision, पहला डिसीजन। दूसरा क्या है, फाइनेंसिंग या जिसे कैपिटल मिक्स डिसीजन भी कहते हैं।
तीसरा क्या है? तीसरा है डिविडेंड या प्रॉफिट एलोकेशन डिसीजन कहते हैं। चौथा क्या है? लिक्विडिटी या short term asset mix decision. तो ये चार इंपॉर्टेंट डिसीजन होते हैं, ठीक है। अब चलिए एग्जाम्पल के साथ बताती हूँ। सपोज करिए आपका कुछ बिजनेस है, ठीक है, आप बिजनेसमैन है, आपके सामने आपकी ऑलरेडी एक फैक्ट्री चल रही है। अब बिजनेस तो आप बहुत प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, अब आप अपने बिजनेस को और ज्यादा एक्सपेंड करना चाहते हैं। तो आपके सामने तीन प्रोजेक्ट्स आए, ये प्रोजेक्ट्स हैं, आपके सामने तीन ऑप्शन आए कि तीन जगह आप फैक्ट्री और नया कुछ प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते हैं, नई फैक्ट्री सेटअप कर सकते हैं। आपके सामने तीन प्रोजेक्ट्स आए, ठीक है, तीन प्रोजेक्ट का ऑप्शन आया, project A, project B, project C, कि आप यहाँ यहाँ मतलब फैक्ट्री लगा सकते हैं इन इन प्रोडक्ट्स की, ठीक है। तो आपके सामने तीन प्रोजेक्ट्स आए। तो ये जो प्रोजेक्ट सेटअप करना है, नया प्रोडक्ट बनाना या कोई फैक्ट्री सेटअप करना या कोई बड़ी मशीनरी खरीदना, ये सब क्या है? Long long term asset mix decision इनको कहा जाता है। ये सब क्या है? Investment decision. यहाँ पे आप क्या है, बड़े इन्वेस्टमेंट के डिसीजन ले रहे हैं, ठीक है। तो यही होता है इन्वेस्टमेंट डिसीजन। जब भी हम कोई नया बिजनेस भी स्टार्ट करें या ऑलरेडी हमारा कोई बिजनेस रन कर रहा है, एक्सपेंशन के बारे में सोचे, तो हमारे सामने ऑप्शन कई होते हैं। हमारे सामने प्रोजेक्ट ए होता है, प्रोजेक्ट बी, प्रोजेक्ट सी और भी प्रोजेक्ट्स होते हैं। उनमें से हम सारे प्रोजेक्ट तो नहीं चूज कर सकते ना, इतना तो फंड नहीं होता, तो हमें इसमें से एक या दो प्रोजेक्ट चूज करना है, दो भी नहीं बल्कि एक प्रोजेक्ट चूज करना होता है। तो कैसे चूज करेंगे, ये सारी चीजें हम इसमें पढ़ते हैं, इन्वेस्टमेंट या long term asset mix decision, ठीक है। दूसरा जो डिसीजन है ये है फाइनेंसिंग या कैपिटल मिक्स डिसीजन, यानी पैसा कहाँ से आएगा। आपने डिसाइड कर लिया कि ये जो प्रोजेक्ट बी है आप इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे, आप यहाँ पे फैक्ट्री डालेंगे, इस प्रोडक्ट, कोई प्रोडक्ट एक्स है उसका प्रोडक्शन करेंगे और यहाँ पे फैक्ट्री डालेंगे, आपने डिसाइड कर लिया। बट फाइनेंस कहाँ से आएगा? कुछ तो चलिए आपके पास होगा, बट बाकी पैसा कहाँ से आएगा? तो वही है फाइनेंसिंग या कैपिटल मिक्स डिसीजन, ठीक। तो this is the second. And तीसरा क्या है, आपने चलिए प्रॉफिट भी अर्न, ठीक है, पैसे का अरेंजमेंट हो गया, आपने प्रोडक्शन शुरू कर दिया, प्रोडक्ट बनना शुरू हो गया, मार्केट में सेल होना शुरू हो गया और आप अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न करने, करने लगे, ठीक है। लेकिन जो प्रॉफिट आप अर्न कर रहे हैं, आ, अगर जैसे आपने अगर फंड जो रेस किया है, अगर शेयर्स के फॉर्म में फंड रेस किया है, तो आपके कुछ इक्विटी शेयर होल्डर्स होंगे, ठीक है। तो इक्विटी शेयर होल्डर ने आपको क्या दिया है, फंड दिया है, ठीक है, शेयर आपकी कंपनी के शेयर खरीदे हैं, आपको पैसा दिया है, तो आप जो अपना प्रॉफिट अर्न करेंगे अपनी कंपनी का, उसका प्रॉफिट का एक सर्टेन पोर्शन आप अपने शेयर होल्डर्स के साथ शेयर करते हैं, जिसको हम कहते हैं डिविडेंड। पर एक प्रॉब्लम ये आती है कि डिविडेंड का कितना प्रपोर्शन आप अपने शेयर होल्डर के साथ शेयर करेंगे। अगर सौ रुपए का प्रॉफिट है तो सौ रुपए का पूरा प्रॉफिट शेयर करेंगे, या क्या पता आप ना शेयर करें, पूरा री इन्वेस्टमेंट कर दें अपनी फैक्ट्री में फिर से, या फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करें, यानी पचास परसेंट शेयर होल्डर को दे, पचास परसेंट आप रखें। तो क्या करेंगे, प्रॉफिट को किस तरीके से एलोकेट करेंगे, ये डिसीजन इसमें लिया जाता है, ठीक है। चौथा डिसीजन है लिक्विडिटी या short term asset mix decision. इसमें क्या होता है कि देखिए जो फर्म है, जो कंपनी है, उसके पास सपोज करिए सौ रुपए हैं, ठीक है। अब कंपनी के सामने एक बड़ी प्रॉब्लम आती है कि सौ रुपए पूरा कैश के फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में रखें कि इसका इन्वेस्टमेंट कर दें, ठीक है। कितना लिक्विड फॉर्म में रखें और कितने को इन्वेस्टेड फॉर्म में रखें, इसका एक प्रॉपर बैलेंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है मेंटेन करना, वही डिसीजन इसमें लिया जाता है, ठीक है। तो इन सब के बहुत सारे मॉडल दिए गए हैं, बहुत सारे मेथड दिए गए हैं, बहुत सारी टेक्निक दी गई हैं, जो मैं आने वाले लेक्चर में हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको एक एक करके इनके बारे में बताती हूँ। इन्वेस्टमेंट डिसीजन, तो ये जो इन्वेस्टमेंट डिसीजन जो मैंने बताया ना लास्ट स्लाइड में, ये पहला इन्वेस्टमेंट डिसीजन। तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन का एक दूसरा नाम भी है, इसको कहा जाता है कैपिटल बजटिंग डिसीजन, ठीक है। कैपिटल बजटिंग डिसीजन इसको कहा जाता है इन्वेस्टमेंट डिसीजन, ठीक है। इन्वेस्टमेंट डिसीजन का दूसरा नाम है कैपिटल बजटिंग डिसीजन, या इसको लॉन्ग टर्म एसेट मिक्स भी कहते हैं। ये देखिए इसका एक दूसरा नाम भी है लॉन्ग टर्म एसेट मिक्स। तो चाहे इन्वेस्टमेंट डिसीजन कहिए, चाहे कैपिटल बजटिंग डिसीजन कहिए, चाहे long term asset mix decision कहिए, इसमें क्या डिसीजन लिया जाता है? इसमें ये डिसीजन लिया जाता है एलोकेशन ऑफ कैपिटल, यानी जो कैपिटल है, ठीक है, उसको किस तरीके से एलोकेट किया जाएगा, किन प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, commitment of fund to long term assets, ठीक है, that would yield benefit in the future, यानी किस तरीके से अपने फंड को project A, project B, project C, इनमें से किस प्रोजेक्ट को चूज करें और अपने फंड को एलोकेट करें ताकि फ्यूचर में ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट मिले, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हो। तो ये डिसीजन इसमें लिया जाता है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन, यानी किस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट किया जाए, ठीक है। तो अब इसके दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट क्या है कि सबसे पहले तो प्रॉफिटेबिलिटी कैलकुलेट की जाती है, ठीक है। जो न्यू इन्वेस्टमेंट है उसकी क्या प्रॉफिटेबिलिटी है, उसमें प्रॉफिट के क्या चांसेस हैं, क्या प्रॉफिटेबिलिटी है, ये कैलकुलेट की जाती है, ठीक है। फिर दूसरा इसका एस्पेक्ट क्या है, फिर एक कट ऑफ रेट कैलकुलेट किया जाता है, कट ऑफ रेट। और अगर जो प्रोस्पेक्टिव रिटर्न है आपके न्यू इन्वेस्टमेंट का, यानी प्रोजेक्ट ए का या प्रोजेक्ट बी का या प्रोजेक्ट सी का, जो न्यू इन्वेस्टमेंट है, न्यू प्रोजेक्ट है, उसका जो प्रोस्पेक्टिव रिटर्न है और जो कट ऑफ रेट आपने निकाला है, दोनों को कंपेयर किया जाता है, ठीक है। एक कट ऑफ रेट निकाला जाता है, ठीक है, और एक आपके प्रोजेक्ट का जो प्रोस्पेक्टिव रिटर्न है वो निकाला जाता है। अगर प्रोस्पेक्टिव रिटर्न आपके कट ऑफ रेट से ज्यादा आता है तो यानी प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट किया जाता है। अगर जो रिटर्न प्रोस्पेक्टिव जो रिटर्न है आपके प्रोजेक्ट का वो अगर कम है तो उस प्रोजेक्ट को नहीं एक्सेप्ट किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें डिसीजन लिया जाता है। और जो कट ऑफ रेट होता है ना, उसको कहा जाता है रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। जो कट ऑफ रेट होता है उसका नाम होता है रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, या जिसको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी कहते हैं। वैसे हम लोग ये सब आने वाले लेक्चर्स में रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न क्या है, cost of capital, cost of equity, cost of डेप्ट, ये सब पढ़ना है हमें, ठीक है। वैसे अभी शायद इसके बाद के बाद वाला जो लेक्चर होगा मैं कैपिटल बजटिंग ही स्टार्ट करूंगी, तो उसमें हम पढ़ेंगे ये जो इन्वेस्टमेंट डिसीजन होता है इसके बहुत सारे मेथड्स होते हैं, ठीक है। एनपीवी मेथड मैं लिखती हूँ यहाँ पे, NPV method, IRR method, ARR method, pay back period method, ठीक है। तो बहुत सारे इसके मेथड्स हैं, ये सब हमें डिटेल में पढ़ना है। ये सब क्या है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन की टेक्निक है या कह लीजिए कैपिटल बजटिंग की टेक्निक है। इन मेथड से कंपनी डिसाइड करती है कि किस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करें, किस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट नहीं करें, किस प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करें, किसको रिजेक्ट करें। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट मेथड्स हैं जो एग्जाम में आते ही हैं, जो आपको डिटेल में पढ़ना है और मैं पढ़ाऊंगी आने वाले लेक्चर्स में, ठीक है। तो ये था पहला डिसीजन, इन्वेस्टमेंट डिसीजन। चलिए दूसरा डिसीजन क्या है, फाइनेंसिंग डिसीजन, ठीक है। फाइनेंसिंग यानी पैसा कहाँ से आएगा, तो फाइनेंशियल मैनेजर को डिसाइड करना होता है व्हेन यानी कब, वेयर मतलब कहाँ से, हाउ मतलब कैसे, यानी पैसा कहाँ से, कब, कैसे आएगा, ठीक है, ताकि फर्म की जो इन्वेस्टमेंट नीड है उसे फुलफिल किया जा सके, ठीक है। कब पैसा रेज करना है, कब फंड रेज करना है, कहाँ से रेज करना है और कैसे फंड रेज करना है ताकि फर्म की इन्वेस्टमेंट नीड फुलफिल हो सके। तो ये फाइनेंशियल मैनेजर डिसाइड करता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल डिसीजन है, फाइनेंसिंग डिसीजन। और इसमें मेन प्रॉब्लम पता है क्या है, सेंट्रल इशू क्या है, to determine the proportion of equity and डेप्ट, ठीक है। इक्विटी और डेप्ट का रेशियो क्या होगा, ठीक है। और जो मिक्सचर होता है ना डेप्ट और इक्विटी का, इसी को कैपिटल स्ट्रक्चर कहते हैं। इवन कैपिटल स्ट्रक्चर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो मैं आने वाले लेक्चर्स में कवर करूंगी। कैपिटल स्ट्रक्चर की बहुत सारी थ्योरीज हैं, एनआई अप्रोच, एनओआई अप्रोच और एमएम थ्योरी, तो ये सब हमें डिटेल में पढ़ना है। और कैपिटल स्ट्रक्चर का और भी है, डिटर्मिनेंट्स ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर और भी बहुत सारी चीजें हैं, तो वो सब हम आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। तो कैपिटल स्ट्रक्चर क्या होता है, structure of capital of the company. Company का जो पूरा कैपिटल है ना, पूरी पूंजी है, उसका स्ट्रक्चर क्या होगा, उसमें कितना इक्विटी होगा, यानी कितने शेयर के फॉर्म में पैसा रेज किया जाएगा और कितने डेप्ट के फॉर्म में पैसा रेज किया जाएगा, इसका प्रॉपर मिक्स क्या होना चाहिए, वो कैपिटल स्ट्रक्चर के थ्रू डिसाइड किया जाता है, ठीक है। तो मेन प्रॉब्लम फाइनेंसिंग में क्या आती है कि proportion of डेप्ट एंड इक्विटी, यानी डेप्ट और इक्विटी का प्रपोर्शन क्या रखें। तो जो फाइनेंशियल मैनेजर है वो बेस्ट फाइनेंसिंग मिक्स रखने की कोशिश करता है, सबसे अच्छा फाइनेंसिंग मिक्स, सबसे बढ़िया ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर फर्म के लिए चूज करता है, ठीक है। और ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर, सबसे अच्छा कैपिटल स्ट्रक्चर वो होता है जिस कैपिटल स्ट्रक्चर पे फर्म के जो शेयर हैं उनकी वैल्यू मैक्सिमम हो। फिर से बता रही हूँ, ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर क्या होता है, ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर वो कैपिटल स्ट्रक्चर होता है जिसपे market value of share is maximum, जो कंपनी है उसके मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर क्या हो, मैक्सिमम हो।
ठीक है, प्लस एक प्रॉपर बैलेंस मेंटेन हो रिस्क एंड रिटर्न के बीच में। अगले लेक्चर में ही हम लोग पढ़ेंगे रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ, ठीक है, एक प्रॉपर बैलेंस मेंटेन हो रिस्क रिटर्न रिस्क रिटर्न के बीच में, तो वो उस कैपिटल स्ट्रक्चर को हम कहते हैं ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर। तो ये ऐसा कैपिटल स्ट्रक्चर डिजाइन करना, उसको फाइंड आउट करना, पता करना और वैसा मतलब कैपिटल स्ट्रक्चर अपनी फर्म के लिए मेंटेन करना, ये काम किसका होता है? फाइनेंशियल मैनेजर का होता है। And this is one of the very important decision of finance. ठीक, चलिए तीसरा जो डिविडेंड डिसीजन है, तीसरा क्या है? Dividend decision. डिविडेंड तो हम जानते हैं, फर्म को जो भी प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट का एक सर्टेन पोर्शन फर्म क्या करती है, अपने शेयर होल्डर्स के साथ शेयर करती है। क्यों शेयर करती है? क्योंकि देखिए शेयर होल्डर ने कंपनी में पैसा लगाया है, कंपनी जो है, कंपनी में शेयर होल्डर्स ने पैसा लगाया है, तो जो कंपनी को जो प्रॉफिट हुआ है, तो प्रॉफिट हुआ है तो वो अपने शेयर होल्डर को के साथ शेयर करना चाहिए ना। तो वही शेयर जो कंपनी होती है अपने शेयर होल्डर के साथ प्रॉफिट को शेयर करती है in the form of dividend. But एक प्रॉब्लम यहाँ पे ये आती है कि जो डिविडेंड है, ठीक है, फर्म के फर्म के सामने तीन ऑप्शन है। क्या है? या तो डिस्ट्रीब्यूट कर दे ऑल the profit, firm को जितना भी प्रॉफिट हुआ है, सपोज करिए एग्जांपल लेते हैं, फर्म को सौ रुपए का प्रॉफिट हुआ है, फर्म के सामने एक ऑप्शन ये है कि डिविडेंड के रूप में पूरा का सौ रुपए अपने शेयर होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट कर दे। दूसरा ऑप्शन क्या है कि जीरो रुपीज डिस्ट्रीब्यूट करे, यानी पूरा पैसा अपने पास रख ले और उसको री इन्वेस्ट कर दे। कंपनी ने अपने पास रख लिया पूरा पैसा और फिर उसको री इन्वेस्ट किया और चार पांच और मशीनरीज खरीद ली, जिससे प्रोडक्शन और ज्यादा बढ़ गया, जिससे कंपनी और ज्यादा प्रॉफिट अर्न करने लगी और जिससे शेयर की प्राइस और ज्यादा बढ़ गई। ठीक है, तो दूसरा ऑप्शन ये है। तीसरा ऑप्शन कंपनी के पास क्या है कि डिस्ट्रीब्यूट करे a portion of it and retain the balance, यानी सौ रुपए का एक सर्टेन पोर्शन डिस्ट्रीब्यूट कर दे और एक सर्टेन पोर्शन अपने पास रख ले, शायद फोर्टी परसेंट डिस्ट्रीब्यूट कर दे और सिक्सटी परसेंट अपने पास रख ले। ठीक है, तो ये तीन ऑप्शन कंपनी के पास होते हैं कि या तो पूरे का पूरा डिस्ट्रीब्यूट कर ले, या अपने पास रिटेन कर ले, या एक सर्टेन पोर्शन डिस्ट्रीब्यूट कर ले। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन बेस्ट होता है? तो ये डिविडेंड डिसीजन में लिया जाता है, क्योंकि जैसा इससे पहले आपने कैपिटल स्ट्रक्चर डिसीजन पढ़ा था, वैसे ही डिविडेंड डिसीजन से भी इंपैक्ट पड़ता है शेयर होल्डर्स वैल्यू पे, जो शेयर होल्डर, जो शेयर की वैल्यू है उस पर इंपैक्ट पड़ता है। तो इसलिए भी एक ऑप्टिमम डिविडेंड पॉलिसी बनाई जाती है फर्म की। जो कंपनी है वो एक ऑप्टिमम डिविडेंड पॉलिसी बनाती है, वो पॉलिसी फॉलो करती है which maximises the market value of firm share. ऐसी डिविडेंड पॉलिसी यूज मतलब फॉलो की जाती है जिससे market value of company share will मतलब will be maximum, वो मैक्सिमम हो। ठीक है, और उसके लिए फाइनेंशियल मैनेजर जो है डिसाइड करता है optimum dividend pay out ratio.
Optimum dividend pay out ratio, इसका मतलब क्या है कि जो भी अर्निंग है उसका कितना परसेंट डिविडेंड के फॉर्म में पे किया जाएगा शेयर होल्डर को, उसको कहा जाता है डिविडेंड पे आउट रेशियो। यानी कितना डिविडेंड पे आउट किया जाएगा, अर्निंग का कितना डिविडेंड, कितना परसेंट पे आउट किया जाएगा in the form of dividend, तो उसी को कहा जाता है डिविडेंड पे आउट रेशियो। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे जब हम, मैं आपको डिविडेंड थ्योरी पढ़ाऊंगी। यहाँ पर दो मॉडल्स दिए थे, दो साइंटिस्ट ने दो मॉडल दिए थे, एक था वॉल्टर मॉडल और एक था गॉर्डन मॉडल। तो ये सब हम डिटेल में पढ़ेंगे आने वाले लेक्चर्स में, ठीक है। तो डिविडेंड डिसीजन भी बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन है। अगला क्या है, लिक्विडिटी डिसीजन। लिक्विडिटी मतलब क्या होता है? लिक्विडिटी मतलब जो आ, कोई एसेट कितनी तेजी से मतलब लिक्विड हो सकता है, कैश के फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है, उसको कहते हैं हम लिक्विडिटी, ठीक है। तो करंट एसेट, हम जानते हैं जो करंट एसेट होते हैं किसी भी कंपनी के, उनको अच्छे से मैनेज करना बहुत जरूरी है, एफिशिएंटली मैनेज करना बहुत जरूरी है। क्यों? ताकि इलिक्विडिटी की कभी पोजीशन ना आए। ऐसा ना हो कंपनी को कैश की जरूरत है, ठीक है, लिक्विडिटी की जरूरत है और कंपनी के पास लिक्विड फंड है ही नहीं, ठीक है, या इंसॉल्वेंसी की पोजीशन हो जाए, तो ऐसी पोजीशन ना आए, इसके लिए करंट एसेट, जो ऑर्गेनाइजेशन के जो करंट एसेट होते हैं उन्हें प्रॉपरली मैनेज करना, एफिशिएंटली मैनेज करना बहुत जरूरी है और यही काम किया जाता है लिक्विडिटी डिसीजन में, ठीक है। क्योंकि देखिए जो फर्म का जो करंट एसेट होता है ना, it directly affects the profitability of the firm, liquidity of the firm and risk of the firm. जो फर्म का जो करंट एसेट होता है, करंट एसेट तो मतलब समझ रहे हैं ना, जैसे कैश हुआ, ठीक है, इन्वेंट्री हुआ, कैश हुआ, इन्वेंट्री हुआ, रिसीवेबल हुआ, ठीक है, ये सब क्या है, करंट एसेट। तो current asset directly affects the profitability of the firm, liquidity of the firm and risk of the firm. तो इसलिए करंट एसेट को प्रॉपरली मैनेज करना बहुत जरूरी है और यही काम किया जाता है लिक्विडिटी डिसीजन में। एक एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ। सपोज करिए फर्म है, उसके पास सौ रुपए, ठीक है। अब सौ रुपए है तो फर्म ये भी कर सकती है कि दस रुपए फर्म ने कैश के फॉर्म में रखा और बाकी जो नब्बे रुपए हैं इसकी फर्म ने मशीनरीज खरीद ली, ठीक है, मशीनरी खरीद ली, फिक्स एसेट में इन्वेस्टमेंट कर दिया। एसेट को मोटा मोटा डिवाइड करें तो दो टाइप के ना, fix asset and current asset, ठीक है। फर्म ने नब्बे रुपए करंट एसेट में इन्वेस्टमेंट, नब्बे रुपए फिक्स एसेट यानी मशीनरी प्लांट में इन्वेस्टमेंट कर दिया और दस रुपए कैश के फॉर्म में रखा है, ठीक। तो अब कैश के फॉर्म में कंपनी ने अगर इतना कम रुपए रखा है, सैलरी भी तो देनी है, रॉ मटेरियल अगर परचेज कर रहे हैं उसका पेमेंट भी तो करना है, और भी कई खर्चे हैं, और भी कई बिल्स पे करने हैं, तो उसके खर्चे हैं, तो क्या ये दस रुपए सफिशिएंट होगा? तो यहाँ पे तो इलिक्विडिटी की पोजीशन आ जाएगी, ठीक है। तो बट कंपनी ने नब्बे रुपए की मशीनरी खरीद ली है, तो इससे क्या है, प्रोडक्शन, जितनी ज्यादा मशीनरी उतना ज्यादा प्रोडक्शन और उतनी ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी, जितना ज्यादा प्रोडक्शन उतना ज्यादा प्रॉफिट। तो फर्म ने अगर लिक्विडिटी कम कर दी है, यहाँ पे लिख रही हूँ, फर्म ने अगर लिक्विडिटी कम कर दी, अगर केवल दस रुपए ही इन्वेस्ट किए हैं कैश में, लिक्विड फॉर्म में दस रुपए ही रखे हैं, तो इससे क्या है, फर्म की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो तो बढ़ गई है। क्यों? क्योंकि फर्म ने सारे पैसे की मशीनरी खरीद ली, मशीनरी से खूब प्रोडक्शन हो रहा है, खूब प्रोडक्शन हो रहा है तो खूब प्रॉफिट अर्न हो रहा है, ठीक है। तो लिक्विडिटी अगर कम है तो प्रॉफिटेबिलिटी तो बढ़ गई, लेकिन अगर फर्म ने लिक्विडिटी बढ़ा दी, फर्म ने अगर सोचा कि नहीं हम नब्बे रुपए कैश के फॉर्म में रखेंगे, ठीक है। अब दूसरा ऑप्शन क्या है, कंपनी ने सोचा कि नब्बे रुपए हम कैश के फॉर्म में रखेंगे और मशीनरी जो है केवल हम एक ही मशीनरी से काम चलाएंगे, ठीक है, नब्बे रुपए कैश के फॉर्म में और मशीनरी एक ही खरीदेंगे, तो उस केस में क्या है, प्रोडक्शन कम होगा, प्रोडक्शन कम होगा, प्रॉफिट कम होगा, तो क्या होगा, प्रॉफिटेबिलिटी will fall, ठीक है, प्रॉफिटेबिलिटी कम होगी। तो आप देख रहे हैं लिक्विडिटी एंड प्रॉफिटेबिलिटी ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। लिक्विडिटी कम होती है तो प्रॉफिटेबिलिटी ज्यादा होती है, ठीक है, लेकिन रिस्क भी तो ज्यादा होता है, और लिक्विडिटी ज्यादा है तो रिस्क कम है, लेकिन उसमें प्रॉफिटेबिलिटी भी कम है। तो इसके बीच में एक प्रॉपर बैलेंस मेंटेन करने की जरूरत है। यही चीज देखिए मैंने यहाँ पे लिखी है, a conflict exist between profitability and liquidity. Liquidity and profitability के बीच में एक कंफ्लिक्ट एग्जिस्ट करता है जब करंट एसेट को मैनेज किया जाता है। अगर फर्म ने इन्वेस्ट किया है, अगर फर्म ने, if firm does not invest sufficient fund in current asset, अगर फर्म ने करंट एसेट में सफिशिएंट इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, यानी कैश अगर सफिशिएंट क्वांटिटी में नहीं रखा है, तो इलिक्विडिटी की पोजीशन आ सकती है। ऐसा हो सकता है कि लेबर्स को, एम्प्लॉयज को पेमेंट करने के लिए कैश है ही नहीं, ऐसा भी पोजीशन हो सकता है, ठीक है। बट अगर सारी, सारा पैसा कैश के फॉर्म में रख दिया है तो क्या होगा, प्रॉफिटेबिलिटी लूज होगी, प्रॉफिटेबिलिटी हैम्पर होगी। क्यों? क्योंकि जो आइडल करंट एसेट है, आइडल करंट एसेट यानी जो बैंक में रखा हुआ करंट एसेट है, उससे कोई प्रॉफिट नहीं होता, ठीक है, तो प्रॉफिटेबिलिटी लूज होगी। तो यानी प्रॉफिटेबिलिटी, ये प्रॉफिटेबिलिटी, प्रॉफिटेबिलिटी एंड लिक्विडिटी के बीच में एक प्रॉपर बैलेंस मेंटेन करना बहुत जरूरी है इन दोनों के बीच में। तो यही किया जाता है लिक्विडिटी डिसीजन में। देखिए यहाँ लिखा है a trade off must be achieve, यानी एक ट्रेड ऑफ मतलब होता है बैलेंस, एक प्रॉपर बैलेंस मेंटेन करने की जरूरत है बिटवीन प्रॉफिटेबिलिटी एंड लिक्विडिटी के बीच में, और यही काम किया जाता है इस लिक्विडिटी डिसीजन में। और इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे, इसमें हम पढ़ेंगे working capital management, cash management, inventory management and receivable management. ये सारे ही टॉपिक हम इसके अंडर में पढ़ेंगे लिक्विडिटी डिसीजन में। इवन अगर आप एमबीए फाइनेंस के स्टूडेंट हैं या आगे चल के आप एमबीए फाइनेंस करेंगे तो वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का एक सेपरेट पेपर आप पढ़ते हैं। फाइनेंस का जब स्पेशलाइजेशन में फोर्थ सेमेस्टर में जाएंगे तो वहां पे वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का एक सेपरेट पेपर होता है जहां पे यही सब पढ़ा जाता है, working capital management, cash management, inventory management, receivable management, working capital financing, ये सब पढ़ेंगे जो मैं आने वाले टाइम में आपको पढ़ाऊंगी भी, ठीक है। और यहाँ पे फाइनेंशियल जो मैनेजर होता है उसका एक काम ये भी होता है कि फर्म की कितनी रिक्वायरमेंट है करंट एसेट की इन द कमिंग फ्यूचर, यानी आने वाले समय में या अभी करंट टाइम में फर्म की करंट एसेट की यानी कैश की कितनी रिक्वायरमेंट है उसको कैलकुलेट करना, उसको एस्टिमेट करना और ये चीज श्योर करना कि फर्म के पास हर समय इतना कैश अवेलेबल हो ताकि कभी भी इलिक्विडिटी की पोजीशन ना आए। तो ये भी काम होता है फाइनेंशियल मैनेजर का। तो आप देख रहे हैं फाइनेंशियल मैनेजर के कितने इंपॉर्टेंट काम हैं, ठीक है। तो these are the four important decision. अब कुछ इंपॉर्टेंट रोल भी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट चार ये इंपॉर्टेंट डिसीजंस करके पूछा जाता है, या कह लीजिए फाइनेंस के फंक्शन है, तो वहां पे वो चार आप लिखेंगे। और अगर पूछा जाए फाइनेंशियल मैनेजर के रोल, तो इनके चार रोल होते हैं। ये सबसे पहला क्या है, रेजिंग ऑफ फंड, जो अभी हमने डिस्कस किया। फाइनेंशियल मैनेजर, मैनेजर का काम होता है फंड रेज करना, कब, कैसे, कहाँ से फंड रेज किया जाएगा ताकि फर्म की रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया जा सके, ये सब फाइनेंशियल मैनेजर को देखना होता है, ठीक है। दूसरा क्या है, एलोकेशन ऑफ फंड, फंड को कहाँ एलोकेट करना है, किस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना है, ये सब देखना, ठीक है। रिकमेंड करना, देखिए जो डिसीजन होता है, मेन डिसीजन तो टॉप मैनेजमेंट लेता है, लेकिन जो फाइनेंशियल मैनेजर होता है वो अपनी रिपोर्ट बना करके सारे टूल्स जो अभी आने वाले लेक्चर में हम पढ़ेंगे, कैपिटल बजटिंग के जो टूल्स हैं, NPV, IRR, ARR, pay back period method, वो सारे टूल्स लगा के अपनी रिपोर्ट बना के टॉप मैनेजमेंट को भेजता है, टॉप मैनेजमेंट डिसीजन लेता है। बट कहाँ इन्वेस्टमेंट करेंगे इसके बारे में ये सब फाइनेंशियल मैनेजर प्लान आउट करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, profitability planning, profit planning, sorry profit planning. तो जब मैंने आपको मैनेजमेंट Accounting पढ़ाया था तो वहां पे याद आ रहा है मैंने आपको पढ़ाया था सीवीपी एनालिसिस। सीवीपी एनालिसिस क्या है, कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट एनालिसिस। तो ये काम भी फाइनेंशियल मैनेजर का होता है, कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट का एनालिसिस करना, यानी ऑपरेटिंग डिसीजन लेना in the area of cost, volume and profit, यानी जो प्रोडक्ट बन रहा है उसकी कॉस्ट कितनी होनी चाहिए, ठीक है, कितना वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन करें ताकि प्रॉफिट हम जितना टारगेटेड प्रॉफिट है वो अचीव कर सके, उसकी प्राइस क्या रखें, ठीक है। तो ये सारे डिसीजन इन सब के बारे में प्लान आउट करना, ये भी फाइनेंशियल मैनेजर का काम होता है। प्लस चौथा काम क्या होता है, एक और इसका रोल है to understand the capital market, capital market समझना, ठीक है। क्यों? क्योंकि कंपनी के शेयर भी तो वहां लिस्टेड है, जो हमारी कंपनी है उसके शेयर भी तो वहां पे लिस्टेड है, तो शेयर का वैल्यूएशन निकालना, रिस्क कैलकुलेट करना, रिटर्न कैलकुलेट करना, तो ये तो तभी कर पाएगा ना फाइनेंशियल मैनेजर जब वो कैपिटल मार्केट को समझेगा, सिक्योरिटी मार्केट को समझेगा, ठीक है, क्योंकि कैपिटल मार्केट में फर्म की भी सिक्योरिटीज ट्रेड हो रही होती हैं, ठीक है। तो प्रॉपरली कैपिटल मार्केट को समझना, उसके ऑपरेशन को समझना, ये भी रोल होता है फाइनेंशियल मैनेजर का। जब मैं एफएम पढ़ा लूंगी तो उसके बाद अगर थोड़ा टाइम बचेगा तो मैं आपको एसएपीएम एक पेपर होता है फाइनेंशियल, अगर आप फाइनेंस एमबीए फाइनेंस करते हैं तो वहां पर आप फोर्थ सेमेस्टर थर्ड सेमेस्टर में एक पेपर पढ़ते हैं एसएपीएम, Security analysis and portfolio management, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग पेपर है जहां पे आप पूरा डिटेल में पढ़ते हैं अबाउट कैपिटल मार्केट। तो अगर समय रहा तो फिर मैं कैपिटल मार्केट का भी थोड़ा एक दो वीडियोस, एक दो लेक्चर पढ़ाऊंगी, तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग है कि फाइनेंशियल मैनेजर को कैपिटल मार्केट के भी बारे में सारी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, सारे ऑपरेशन समझ में आने चाहिए, ठीक है। तो this is all about today's lecture. ये था पूरा आज का लेक्चर का कंटेंट। तो ये था पूरा फाइनेंशियल मैनेजर का रोल और फाइनेंशियल डिसीजन, ठीक है, एंड Financial Management. तो आज हमने ये तीन टॉपिक पढ़े हैं, Financial Management क्या होता है, फाइनेंशियल डिसीजंस क्या है, तो चार इंपॉर्टेंट डिसीजंस हमने पढ़ लिए, ठीक है, उन्हीं पे पूरा एफएम का पेपर बेस्ड होता है। और तीसरा हमने पढ़ा फाइनेंशियल मैनेजर का रोल, ठीक है। तो चलिए this is this was all about today's lecture. ये था पूरा आज के लेक्चर का कंटेंट। I hope आपको आज जो कुछ भी मैंने पढ़ा है बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। वैसे समझ में आया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। नहीं समझ में आया, अगर आपने कमेंट नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगी कि आपको ये लेक्चर नहीं समझ में आया। वैसे अगर नहीं समझ में आया तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। और अगर ये लगे कि आपने आज कुछ सीखा है, कुछ नॉलेज गेन की, कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। हम लोग आपके लिए घंटों निकालते हैं। मैं देखती हूँ मेरे बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो खुद यूट्यूबर हैं, उनके भी चैनल्स हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कितना एफर्ट लगता है, कितनी मेहनत लगती है एक एक वीडियो बनाने में, पीपीटी बनाना, रिकॉर्ड करना, अपलोड करना, तो बहुत मेहनत लगती है। तो बस मैं चाहती हूँ कि जैसे हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, आपको केवल एक लाइक का बटन प्रेस करना है, प्लस मुझे फीडबैक देना है कि how was my lecture. मुझे फीडबैक मिलता है, उसके अकॉर्डिंग मैं अपने लेक्चर थोड़ा सा इम्प्रूव कर पाती हूँ, पॉजिटिव नेगेटिव जैसा भी फीडबैक हो, प्लीज फीडबैक भी दिया करिए कि कैसा लेक्चर था, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। अगले लेक्चर में मैं पढ़ाऊंगी profit maximisation versus wealth maximisation, ठीक है, and risk return trade off, ये हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.